सबको राधे राधे, सबको गुरु पूर्णिमा की शुभकामनाएं। तेरह जुलाई 2022 ये साल में एक बार आता है। हिंदू कैलेंडर के अनुसार आषाढ़ माह के शुक्ल पक्ष की पूर्णिमा तिथि तेरह जुलाई को प्रातः चार बजे से प्रारंभ हो जाती है। यह तिथि चौदह जुलाई को बारह बजकर छह एम तक समाप्त होती है। ऐसे में इसे इस साल गुरु पूर्णिमा तेरह जुलाई को ही मनाई जाएगी। अब मैं आपको ये बताना चाहता हूं, इस दिन प्रातःकाल इंद्र योग बना हुआ है। दोपहर बारह बजकर पैंतालीस मिनट तक रहेगा। पूर्व आषाढ़ नक्षत्र भी रात ग्यारह बजकर अट्ठारह मिनट तक है। यह योग और नक्षत्र दोनों ही मांगलिक कार्यों के लिए शुभ हैं। गुरु पूर्णिमा एक साथ कई शुभ शुभ योग बन रहे हैं। तेरह जुलाई को शश रोचक हस और भद्र चार रोज योग, राज योग बने। इस दिन बिना बुध आदित्य योग की भी अनुभूति है। गुरु पूर्णिमा का व्यास पूर्णिमा, कुछ लोग गुरु पूर्णिमा को व्यास पूर्णिमा में कहते हैं। महर्षि वेद व्यास जी का जन्म आषाढ़ पूर्णिमा पूर्णमासी के दिन हुआ था और इस वजह से इस तिथि को व्यास जयंती भी बनाया जाता है। व्यास पूजा करने की परंपरा वेद व्यास जी ने महाभारत के साथ अन्य महत्वपूर्ण ग्रंथों की रचना की। वेद ऋषि ने हमारे वेदों की रचना की थी। व्यास वेद व्यास जी को विष्णु जी का अवतार भी कहा जाता है, यहाँ तक भी मान्यता है। हर व्यक्ति के जीवन में विशेष महत्व होता है। एक गुरु व्यक्ति को सत्य मार्ग पर लाकर एक महान व्यक्ति बना देता है। गुरु हारे हुए व्यक्ति को मंजिल तक पहुंचा देता है। गुरु का जीवन निस्वार्थ होता है। गुरु को अपना मंजिल तक पहुंचा सकता है। गुरु का जीवन निस्वार्थ होता है। गुरु को अपना उद्देश्य शिष्य को केवल ज्ञान और संस्कारवान बनाना होता है। गुरु को ब्रह्मा और विष्णु महेश के समक्ष माना गया है। गुरु का सम्मान देने के लिए गुरु पूर्णिमा का एक विशेष दिवस है। हम हमेशा हम गुरुओं का सम्मान करना चाहिए। यहाँ पर दिवस का उद्देश्य गुरुओं के महत्व से सभी का अवगत कराना है। सनातन संस्कृति में गुरु का सम्मान देना हमारी आदर्शता मानी जाती है तथा व्यक्ति को गुरु का सम्मान देना पहला कर्तव्य माना जाता है। शिक्षा का संबंध काफी पुराना है। महावीर महाभारत के रचयिता आदि कवि वेद व्यास के जन्मदिन को हर साल गुरु पूर्णिमा के रूप में मनाते हैं। गुरु की महत्व गुरु की महत्ता को महत्व देते हुए प्राचीन धर्म ग्रंथों में गुरु को ब्रह्म, विष्णु और महेश के समान बनाया है। एक व्यक्ति गुरु का ऋण कभी नहीं चुका पाता। हमारे निस्वार्थ भाव से सिखाने का कार्य गुरु द्वारा ही किया जाता है। गुरु अंधकार में भरे जीवन को उजाला लाने का काम करता है। हम संस्कार और शिक्षित व्यक्तियों की सफलता के पीछे गुरु का हाथ। गुरु गुरु हमेशा जीवन में उन्नति के पथ पर चलना सिखाता है।
इस दिन आदि गुरु वेद व्यास जी का जन्मदिन के उपलक्ष्य में भी यह पूर्णिमा से मनाई जाती है। हर लोग अपने अपने हिसाब से इस बात को कहते हैं। जब गुरुकुल में निःशुल्क शिक्षा प्रदान करते थे तब उन दिनों गुरु का पूजन होता था, जो परंपरा आज भी विधामान है। इस पर्व पे अच्छे गुरु से मंत्र दीक्षा दी ली जाती है। वह हर वर्ष गुरु पूजन की परंपरा का निर्वहन किया जाता है। गुरु की कृपा बिना मोक्ष संभव नहीं है। हर व्यक्ति के जीवन में गुरु का विशेष महत्व होता है। एक गुरु व्यक्ति को सत्य मार्ग पर लाकर एक महान व्यक्ति बना सकता है। गुरु हारे हुए व्यक्ति को मंजिल तक पहुंचाने का कार्य। सबसे पहले हम इंसान बने। अगर आप चाहते हैं कि हमारे घर में सब कुछ ठीक हो तो सबसे पहले आप में इंसानियत पैदा करो। आज हर इंसान में इंसानियत मरती जा रही है। अपना हमारा खून सफेद होता जा रहा है। हर इंसान को नजर आ रहा है तो बस पैसा पैसा पैसा। लड़का पैसे के लिए बाप का खून कर देता है, भाई भाई का खून कर देता है। सब भाग रहे हैं पैसे के पीछे। मैं ये नहीं कहता कि आप पैसा ना कमाओ, पैसा हर इंसान की जरूरत है। आप पैसा कमाओ पर उसका तरीका इंसानियत वाला होना चाहिए। हमें पता है ना हम कुछ लेकर आए हैं और ना कुछ लेकर जाएंगे। याद रहो, रहेगा तो आपके अच्छे कर्म जैसे करोगे वैसा भरोगे। यह कुदरत का नियम, इसे कोई नहीं बदल सकता। अगर आप अच्छा कर्म करोगे तो फल भी आपको अच्छा ही मिलेगा। अगर आप कर्मों में आप कर्मों में खोटे हैं तो आपका फल भी कभी अच्छा नहीं मिलेगा। एक बार हेरा फर्क फेरा करे कर हेरा फेरी करके आप थोड़े समय के लिए अमीर तो हो सकते हैं, लेकिन वो वक्त दूर नहीं जब आप दोबारा सड़क पर आ जाए। यदि किसी व्यक्ति की कोई लॉटरी निकल जाती है, लॉटरी निकलने के कुछ दिन बाद उसके सारे पैसे खत्म हो जाते हैं, क्योंकि हमारे पास किसी भी चीज को संभालने का एक ओहदा नहीं होता, मादा नहीं होता। और जब पैसा आता है तो हमारी मानसिकता को खराब करता है और हम उस पैसे से गलत तरीके से गलत कार्य करके पैसे को खराब करते हैं। भाई का भाई, बहन को बहन, बेटी को बेटा, बेटे का बेटा को बेटे का प्यार करो। सबको जरूरत है, आप आपको और आपको जरूरत है सबकी। कभी आप किसी की बात में आकर अपने माँ बाप का अपमान ना करो और ना ही किसी बुजुर्ग को बेकदरी ना करो। अगर किसी का भला ना कर सको तो कभी किसी का बुरा भी मत करो। दोस्तों, ये सत्य करो, क्योंकि एक का अगर आपने बुरा किया तो उसकी बददुआएं आपका कहां तक बुरा कर सकती है।
क्योंकि एक बद्दुआएं इंसान को बर्बाद कर देती हैं, इसका वजूद खत्म कर देती हैं। किसी के मुंह से निकली हुई एक दुआ इंसान के जन्मों जन्मों को तार देती है। इसी तरह इंसान को एक निकली हुई बद्दुआ कहीं कहीं जन्मों तक उसको परेशान कर देती है। बद्दुआएं कभी नहीं लेनी। आज के समय में एक रिवाज सा चला आ रहा है, जिन माँ बाप ने हमें पाला पोस कर बड़ा किया, हमारी उंगली पकड़कर चलना सिखाया, खुद भूखे रहकर हमें पेट भर खाना खिलाया, उन माँ बाप को हम धक्का मारे। कितने चावों से पाला था माता पिता ने अपने दोनों बेटे बुढ़ापे के लिए। अब बुढ़ापे में एक ने बाप को अपने साथ और एक ने माँ को अपने साथ रख लिया। क्या सिला दिया आपने माँ बाप के परोपकार का। सबसे ज्यादा ज्यादा जरूरत रहती है इकट्ठे रहने की तो बुढ़ापे में, और आपने अप, आपने माँ बाप को अलग कर दिया और ऋण उतारा और अपने माता पिता का कार का। अगर आज आपने माता पिता के साथ ऐसा करोगे तो कल को आपको भी औलाद भी आपके साथ वैसे ही करेगी, क्योंकि हमारी औलाद भी वही देख रही है जो हम अपने माता पिता के साथ कर रहे हैं। ऋण उतारने की बात पर रहे सा, सात क्या सात सौ जन्म तक आप इस ऋण को उतार नहीं पाओगे। हम सारी जिंदगी माता पिता की सेवा करके माँ बाप के ऋणों को नहीं उतार सकते, पर थोड़ा कर्म थोड़ा कम करने की कोशिश कर सकते हैं। आपने अपनी धरती पर माँ बाप के प्रति क्या किया? इस धरती पर माँ बाप ने हमारे लिए क्या नहीं किया? रहने के लिए घर, पीने के लिए पानी, और बदले में हमें हमने क्या दिया? बंजरपन, अशुद्ध वातावरण। आज के आज से एक प्राण प्रण जरूर करें, आप अपने हर शुभ अवसर पर एक पेड़ जरूर लगाएं, जिससे हमारी धरती माता को कुछ तो ऋण ऋण कम हो सके। मैंने जिंदगी में बहुत पेड़ पौधे लगाए, आज उनके फल लगते हैं तो मेरी आत्मा को असीम शांति है। मैं हर इंसान से यही कहता हूं, आप भी हमेशा वृक्ष जरूर लगाएं। कभी भी अपने खाने में खाने में मीट का सेवन ना करें। प्रकृति ने हमें इतना कुछ दिया है, जीव जीव को मार कर खाए, वो किसी माँ बाप का बच्चा है, उनको भी किसी माँ बाप ने जन्म दिया है। आज अगर आप मीट खा रहे हैं तो उस माँ की बद्दुआ लेने को तैयार हो जाओ जिसके बच्चे को अपने मुंह के स्वाद के लिए काटा और, और मार के खाया। यदि आपके बच्चे के साथ ऐसा कोई दुर्व्यवहार करता है तो आ, आप सोचिए आपके दिल पे क्या बीतता है कि ये तो मुर्गे बकरी तो खाने के लिए बनी है, अगर अगर इन्हें ना खाया जाए तो इनकी जनसंख्या इतनी हो जाएगी कि कंट्रोल नहीं हो।
मैंने भी सुना है बहुत कभी। अरे दोस्तों, मैं आपसे एक बात पूछता हूं, जब हमारा देश आजाद हुआ था तो हम 30 करोड़ थे और आज हम 1 अरब 40 करोड़ हैं। क्यों नहीं मानव मानव को मार मार के खाता? क्योंकि जिनकी नकारात्मक सोच होती है वो अपनी बात को कहता है अपने स्वार्थ के वशीभूत, इससे ज्यादा उसे कुछ नहीं आता। बच्चों बच्चों के अपने मुंह में स्वाद के लिए काट डाला। कुदरत ने इस नियम को याद रखना रखे, आप जैसा कर रहे हैं कल आपको भी वैसा फल मिलेगा। यदि आपने कल किसी के बच्चे को मारा है तो आने वाले समय में आपके बच्चे को भी कष्ट मिलेगा, चाहे वो किसी भी रूप। प्रकृति का नियम है, जब जब हमने प्रकृति से खिलवाड़ की है तब तब प्रकृति ने प्रकृति हमें बदलने का मौका देती है। अगर हम नहीं बदलते हैं तो वो हमें ठोक के बदल देती है। हमारे पूर्व जन्मों का फल हमें इस जन्म में मिलता है। चलो वो तो पूर्व जन्म थे, लेकिन आज जिसके बारे में हम जानते हैं, कम से कम इस जन्म के कर्मों को तो बुरा ना करो। हमें पुराने जन्मों के कर्मों का किसी को नहीं पता। जब हमने सबने मरना है, साथ कुछ लेके नहीं जाना है, कर्मों का फल हमें मिलना है, फिर हम बुरे कर्म क्यों? क्या सोचने की पावर हमारे पास सबके पास नहीं है? सबके पास सोचने की पावर है, फिर भी हम बुरा करते हैं। क्यों, किसके लिए? दोस्तों थोड़ा सा अपने को बदलने का प्रयास करो, अपने आप को बदलो, अपने जमीर को जगाओ। आज से यह प्रण करो, अपनी जिंदगी में हमेशा अच्छे कर्म कर, करेंगे, अपने माँ बाप की सेवा करेंगे, उन्हें बुजुर्ग को आदर सम्मान देंगे। वैसे तो हमेशा हम सबने सबका भला करना है, लेकिन भला ना कर सके तो कम से कम कभी किसी का बुरा भी नहीं करना। हम बात गुरु की करते हैं, हमने गुरु की बात करी और फिर हमने माँ बाप की बात करी। अरे दोस्तों, आपका सब में प्रथम पहला गुरु कौन? आपकी माँ, जिसने आपको खाना सिखाया, चलना सिखाया, बोलना सिखाया, और उसकी हम इज्जत ना करके उसे हम अनाथ आश्रम में भेज रहे हैं। और हम गुरु परंपरा को मानते हुए एक फंक्शन करते हैं, हजार आदमियों को इकट्ठा करते हैं, दो हजार व्यक्तियों को खाना खिलाते हैं। उस खाने का कोई फायदा नहीं। जो प्रथम गुरु, सबके प्रथम गुरु उसकी मां होती है, अगर वो अपनी मां रूपी शक्ति का सम्मान नहीं कर सकता, वो जीवन में किसी का सम्मान नहीं कर सकता। क्यों ना आज से हम हमेशा के लिए यह सब बुरे कर्मों को त्याग दें और आज से यह प्रण करें, हम हमेशा हमेशा के लिए अच्छे कर्म करेंगे, सबकी सेवा करेंगे, भूखों को खाना देंगे और प्यासे को पानी पिलाएंगे, अपनी कमाई से हमेशा सबका भला करेंगे। बस अब मेरी यही दुआ है आप सबको अगर आप मुझे गुरु मानते हैं और गुरु शिक्षा की परंपरा मानते हैं तो मेरा सबसे यही दुआ है अपने देश के लिए और आने बच्चों के बचपन में ऐसी शिक्षा दें ताकि कल से जो गुलशन खिले हुए बस बाहर और फूल और फूल इसकी महक ही मेरी धरती माँ खुशी से खिल उठे। इस धरती माँ का हम सब बहुत बड़ा परोपकार। दोस्तों, परमहंस जी ने जब विवेकानंद जी परमहंस जी के पास पहुंचे, जिनका गुरु खराब हो जाता है, जिनके पति पत्नी के रिश्ते अच्छे नहीं होते, जिनके संतान के रिश्ते अच्छे नहीं होते, जिनकी समय पे शादी नहीं हो पाती, जिनकी बुजुर्गी में शादी होती है, बुढ़ापे में शादी होती है, पति का सुख नहीं मिल पाता, उसके पीछे एक ही ग्रह होता है, बृहस्पति गुरु। अगर गुरु ग्रह हमारा अच्छा है तो हमारा पारिवारिक जीवन, शादीशुदा जीवन, संतान का जीवन, धन का जीवन का सबका संबंध बृहस्पति से। अगर बृहस्पति ग्रह अच्छा नहीं है, बृहस्पति ग्रह खराब है, ये ग्रह अच्छा बुरा हम नहीं निर्धारित करते, ये ईश्वर रूपी शक्ति ने ऑटोमेटिक प्लांट बना रखा है। अगर बृहस्पति खराब है तो ना तो आप गुरु के पास जा सकते हैं और ना अपनी पत्नी से फायदा उठा सकते हैं, ना अपनी संतान से उठा सकते हैं, ना आप धन का फायदा उठा सकते हैं, समाज में आप फायदा नहीं उठा सकते। गुरु पूर्णिमा का संदेश जो हमारी अज्ञानता को दूर करना, जो भी ज्ञान रूपी शक्ति हमारी अज्ञानता को दूर करके ज्ञान की तरफ हमें ले जाती है। गुरु का मतलब कुछ सीखना, गुरु का मतलब कुछ जानना जिसे हम नहीं जानते। गुरु पूर्णिमा का संदेश जो हमारे अज्ञान रूपी अंधकार को दूर कर ज्ञान रूपी प्रकाश की ओर ले जाती है, वही गुरु होता है। भारतीय परंपरा में गुरु और शिष्य में कोई भेद नहीं। जब गुरु शिष्य के उपदेश या ज्ञान देता है, या इस भ-, इस भावना से कि क्या शिष्य उसके भीतर जन्म से है, इस समय वह ब्राह्मण का स्वरूप होगा। गुरु परंपरा वह होती है जो सत्य का साक्षात्कार कर, कर चुकी है। गुरु का बेहतर साक्षात्कार की जो शक्ति है उसे वह शिष्य में स्थानांतरित करने की क्षमता रखता है। इस रूप में वह शिव कहता है। गुरु साक्षात ब्रह्मा शिव हो जाता है। इसके भीतर निहित गुरु परंपरा की शक्ति पूरी बन जाती है। गुरु हमारे ज्ञान शक्ति का शक्ति पर छाए विश्व रूपी अंधकार को हटा देता है, तब ज्ञान स्वयं प्रकाशित हो जाता है। वही सत्य की अनुभूति कराता है, असत्य को खत्म कर देता है। एक ही असीम है, बस भेद बुद्धि के कारण अलग प्रतीत होते हैं। जैसे जलती हुई अनेक कोयलों में अग्नि एक प्रज्वलित ज्योति होती है, परंतु हमें विभिन्न रूपों में दिखाई पड़ती है। यह भिन्नता कौन, कोयले के स्वरूप के कारण है। अग्नि तो एक है, इस तरह ज्ञान को, इस तरह ज्ञान में भेद नहीं, विषय का कारण प्रतीत होता है। इसलिए गुरु और ईश्वर में अभेद गुरु ही ईश्वर हो जाता है। अपने अपने शिष्य के विषय विकारों को संभावना करने के लिए दक्ष बनाया गया है। यदि एक बार ज्ञान रूपी अग्नि प्रज्वलित हो जाती है तो सत्य का दिग्दर्शन हो जाता है। फिर विषय वासना उसके संपर्क में आकर भी समाप्त हो जाती है। व्यक्ति निश्चित निर्जल हो जाता है। यही मानव चेतना है की क्रांति है। यही प्रत्येक गुरु पूर्णिमा का संदेश भी है। इस संदेश में संपूर्ण परंपरा को देखते हुए भारत का आत्म संस्कार ज्ञान की भूमि कहा गया है। भारतीय संस्कृति में ज्ञान की वह प्रज्वलित अग्नि उज्जवल होती है। ज्ञान के शिखर है। गुरु गुरु तत्व की मानव चेतना की क्रांति है। यह गुरु तत्व भारत भूमि का सग्र विश्व की अनुमानित करता है। गुरु के उसको भगवान शिव ने भी कुछ बोला। भगवान शिव ने बोला, अच्छे काम करो, भगवान आपका साथ जरूर देगा। मनुष्य को भगवान जन्म देता है, बुद्धि देता है, ताकि मनुष्य अच्छी सोच सके। मैंने देखा कि दुनिया में पाप चरम सीमा पर है। हर एक इंसान दूसरे इंसान को लूट रहा है। इंसानियत मरती जा रही है। हमारे कर्म पूरे होते जा रहे हैं। जमाने में बहुत तरक्की की, लेकिन इन तरक्की में हमें फायदा कम और नुकसान ज्यादा हो। रिश्ते नाते तब खत्म हो रहे हैं, सबको नजर आ रहा है पैसा पैसा। कभी आपने सोचा था कि पैसा कमाने के चक्कर में ऐसे फंस जाएंगे, ना तो पैसा कमाएंगे और अपनी सेहत भी खराब कर बैठेंगे। आज के समय में हर इंसान हर इंसान परेशान है। कारण क्या है, क्या आप जानना चाहते हैं? इंसान परेशान है, कारण क्या है? आप जानते हैं कि हमने अपनी आमदन से ज्यादा खर्चे बढ़ा दिए, कमाई कम है, खर्चे ज्यादा हैं, फिर आप इन खर्चों की पूर्ति के लिए लोन लेते हैं, ब्याज पर पैसा लेते हैं, जिससे आप इन चक्करों में फंस जाते हैं, आप परेशान हो जाते हैं। जब आदमी परेशान हो जाता है तो वो अपने दुख किसी ज्योतिषी, तांत्रिक या किसी बाबा को बताता है। इंसान बेईमानी करके कभी अमीर नहीं हो सकता। अगर आपने गलत काम करके कुछ ऐसा पैसा कमा लिया है तो सारे गलत रास्ते गलत रास्ते से सारे पैसे निकल जाएंगे। पैसा हमेशा मेहनत का ही फलता है। बेईमानी से कमाया धन औलाद के लिए कष्टदायी होता है। अगर बेईमानी से पैसे से हम औलाद को सींचते हैं तो हमारी औलाद खराब निकलती है और वो सारे पैसे को बर्बाद कर देती है। इस पैसे की वजह से हमारी औलाद हमारे वश में नहीं रहती, वे गलत रास्ते इख्तियार करती है। ऐसा कर, ऐसे कमाने का क्या फायदा?
आप कमाओ अपनी औलाद उजाड़े, पैसा हमेशा मेहनत का ही फलता है। ऐसे पैसे की वजह से हमारी औलाद वश में ही नहीं रहती, गलत रास्ते इख्तियार करती है, फिर पैसे कमाने का क्या फायदा। आप कमाओ अपनी औलाद उजाड़े। मैंने अपनी जिंदगी में अपनी आंखों से देखा है, जो लोग गलत तरीके से पैसा कमाते हैं उनका पैसा या तो बीमारी में या गलत रास्ते से चला जाता है, या चोरी हो जाता है, या लुट जाता है। अगर आप गरीबी दूर करना चाहते हैं तो बचत करना सीखें। जिस दिन आप अपनी कमाई से बचत करना शुरू कर देंगे उस दिन से आप अमीर हो जाओगे। आप अमीर होना चाहते हैं तो आप दान करो, दान करने से भी आदमी अमीर बनता है, जब लाइफ टाइम के लिए होती है। भूखे को रोटी और प्यासे को पानी, माँ बाप की सेवा, बुजुर्गों का आदर व सम्मान, जीव जंतुओं को लिए दान करना, कुष्ठ आश्रम में कुष्ठों को खाना खिलाना, गरीबों की लड़कियों को शादी में सम्मान देना, वृद्ध आश्रम में दान करना, अपंग इंसानों की सेवा करना, कुत्ते और कौवों को खाना खिलाना, गौओं को चारा डालना, बीमार व्यक्तियों की सेवा करना, ये सब अच्छे कर्म। इन सब अच्छे कर्मों को करने से आपके पास जो पैसा आएगा वह अच्छे कर्मों में ही लगेगा। किसी को सताकर कमाया हुआ धन हमें कंगाल कर देगा और हमारे वंश का वंश का नाश कर देगा। बेईमानी के महल से ईमानदारी की झोपड़ी अच्छी होती है। जो ईमानदारी से पैसा कमाता है जीवन में हमेशा सत्य, हमेशा सत्य की तरफ चलता है। ठीक है, ईमानदारी से पैसे कमाता है, जीवन हमेशा सुख पाता है। जिंदगी में जबरदस्त तरक्की करने के लिए जब आप अपने माँ बाप की सेवा नहीं करते हैं, उन्हें खुश नहीं रखते हैं, अपने उनका आशीर्वाद नहीं लेते हैं, तब तक आपके द्वारा किया गया दान भी व्यर्थ है। वे मायने हैं माँ बाप जिनका ऋण हम सात क्या सात सौ जन्म के में नहीं उतार सकते, उन्हें हमें पैदा, जिन्होंने हमें पैदा किया है, हमारे को चलना सिखाया है, हमारे को अच्छे संस्कार दिए हैं। अरे असली गुरु तो हमारे वो ही हैं। आज हम दिखावे के गुरु के पास जाते हैं, जहां पे हजारों आदमियों के बीच में फोटो खींचती हैं, सेल्फी होती है, हम गुरु परंपरा को मान रहे हैं। ये सब दिखावा है। झूठी शान करे परेशान, जमाना बहुत तेज है। अगर हम उन माँ बापों को बेकदरी करेंगे तो जिंदगी में कभी सुख नहीं रह सकते। अगर आप चाहते हैं कि आप और आपकी औलाद सुखी रहे तो सबसे पहले अपने माँ बाप की सेवा करें, उन्हें सुखी रखें, तभी आप सुखी रह सकते हैं। अपने पूर्वजों मित्रों को हमेशा ध्यान रखें और घर में दक्षिण पश्चिम में पूर्वजों की तस्वीर लगाएं। घर में दक्षिण पश्चिम में पूर्व पूर्वजों मित्रों की तस्वीर जरूर लगाएं। आप जानते हैं जैसा हम कर्म करते हैं वैसे ही फल हमें मिलता है। जो पैस जो जैसा बोएगा वैसे ही काटेगा। ध्यान रखना, मेरा मेरा विनम्र निवेदन है आ, आप सबसे, आप अपने कर्म हमेशा अच्छे करो, सबकी सेवा करो। जिस काम के लिए भगवान ने हमें इस धरती पे भेजा है, जिस जिम्मेदारी के लिए भेजा है, उस जिम्मेदारी का निर्वाह करो, ईमानदारी से करो।
कर्म कर, हाँ, इस फल का हम अच्छे कर्म करके बदला बदल सकते हैं। तीसरा फल हमें वास्तु से मिलता है। इस फल को हम किसी अच्छे वास्तुशास्त्र में राय लेकर बदल सकते हैं। एक बार की बात, गुरु नानक देव जी और भाई मर्दाना जी आपस में वार्तालाप कर रहे थे। गुरु जी ने बोला, कलयुग में समय में हर इंसान दूसरे इंसान को लूटेगा, कोई एक दूसरे को नहीं बख्शेगा। गुरु जी की बात सुनकर भाई मर्दाना बोले, गुरु जी हर आदमी एक दूसरे को लूटेगा तो फिर लूटेगा कौन? गुरु नानक देव जी ने हंस कर बोला कि जो इंसान किसी का भरोसा करेगा वही लूटेगा। आपने देखा होगा, हम जिस पर भरोसा करते हैं वही हमें लूटता है, जिस पर विश्वास करते हैं वही विश्वास करता है। हर एक आदमी को चोर की निगाह से देखा जाए, परख कर विश्वास कर, मरता वही है जो विश्वास करता है। दोस्तों, अपने इन सब बातों को, आचरण को, विचार को त्यागें, सकारात्मक सोच को रखें। आपके मन में कोई भी भाव है उससे स्पष्ट और निष्पक्ष कर दें। गुरु का संबंध सीधा सीधा बृहस्पति से, और बृहस्पति का सीधा सीधा संबंध हमारे परिवार से होता है, और हमारे परिवार का सीधा सीधा संबंध नारी के लिए पति से होता है, और पति का अपने संतान से होता है।
जी। जी।
अगर हमारे घर में बृहस्पति ग्रह ठीक है, हम बड़े बुजुर्गों का सम्मान आदर कर रहे हैं, तो हमारे घर की रूपरेखा भी अच्छी होगी। अगर हम इन चीजों का पालन नहीं कर रहे हैं तो ईश्वर भी हमें माफ नहीं करेगा। वो अपने उन्हीं कर्मों को हमें संतान के आगे, जब आज हम दुखी हो रहे हैं, कल संतान हमें। आज मैं आपको शॉर्ट में थोड़ा सा समझा देता हूँ, नॉन वेज कौन लोग खाते हैं।
जी।
पहले दोस्तों, हमारे संसार में भूख मरी थी, खाने के लिए कुछ नहीं था, तब इस, इन्हें हमने खाना शुरू करा, नॉन वेज खाते थे।
जी सर।
लेकिन फिर लोगों ने शौक बना दिया, भूखे के टाइम उस टाइम रोटी नहीं होती तो फिर जब ये खाया जाता। तो दोस्तों, मैं यही कहूंगा कि मांसाहारी बनने से हमारी सोच वैसी आती है, और जब मांसाहारी भोजन करते हैं उसमें कितनी गंदगी होती है, हमारे अंदर शरीर में जाके बीमारियां बना देती है। जब वो हमारे शरीर में बीमारियां बना देती है तो हम सुखी नहीं रह पाते, हमें परेशानियों का सामना करना। ज्ञान तो हमारे अंदर से उत्पन्न होता है, उस ज्ञान को चमकाने के लिए मेहनत करनी पड़ती है। उस जिस तरह से हमारी शरीर पे गंदगी या मैल होती है उस पे हम साबुन लगाते हैं, या जिस तरह से हम गाय के दूध को दही जमा के बिलो के खीर निकालते मथते हैं, इसी तरह से हमें मेहनत करनी पड़ती है। जब हम मेहनत करते हैं तभी हमें सफलता।